नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर पश्चिम बंगाल से आ रही है। आपको बता दें कि इस वक्त पश्चिम बंगाल के कई हिस्सों पर लगातार CBI एक्शन के मोड में है और लगातार mamata banerjee की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है, क्योंकि TMC के कई नेताओं के ठिकानों पर इस वक्त CBI रेड कर रही है। जहां सुबोध अधिकारी के घर पर CBI इस वक्त मौजूद है, तो वहीं कमल अधिकारी के घर भी CBI रेड कर रही है। आपको बता दें कि सूत्रों के हवाले से यह खबर आ रही है कि पश्चिम बंगाल में हुए चीट फंड मामले में CBI रेड कर रही है। आपको बता दें कि इससे पहले भी पश्चिम बंगाल की mamata banerjee की सरकार में मंत्री रहे पार्थ चैटर्जी की मुश्किलें बढ़ी थी। उसके बाद अनुब्रत मंडल को गिरफ्तार किया गया और अब TMC के ही नेताओं के यहां पर एक बार फिर से CBI रेड करने के लिए पहुंच चुकी है और इससे mamata banerjee की जो मुश्किलें हैं लगातार एक के बाद एक बढ़ती हुई नजर आ रही है। बता दें पश्चिम बंगाल में चीट फंड के मामले में अब CBI एक्शन के मोड में आ चुकी है। CBI ने शुक्रवार की रात को चीट फंड मामले में पश्चिम बंगाल के उत्तर 24 परगना के हाली शहर नगरपालिका के चेयरमैन Raju Sahani को गिरफ्तार किया था। रविवार की सुबह CBI की दो टीमें मुख्यालय से रवाना हुई। एक टीम Raju Sahani के घर फिर से तलाशी ले रही है, तो वहीं दूसरी टीम बीजपुर के TMC विधायक सुबोध अधिकारी के घर पर रेड मार रही है और वहां तलाशी जारी है। आपको बता दें कि Raju Sahani को CBI ने 80 लाख रुपए के साथ गिरफ्तार किया था, तो वहीं कोर्ट ने उसे 5 दिनों के पुलिस हिरासत में भेजने का निर्देश दे दिया है। बता दें CBI अधिकारी के अनुसार CBI बीजपुर विधानसभा के 6 स्थानों पर छापेमारी कर रही है। इसमें बीजपुर विधायक सुबोध अधिकारी के घर, कंचरपाड़ा नगर पालिका अध्यक्ष कमल अधिकारी के घर पर तथा कंचरपाड़ा के नगर पार्षद वार्ड नंबर 1 झुम्पा सिंह के घर के साथ Raju Sahani के अन्य जगहों पर भी CBI छापेमारी कर रही है। आपको बता दें कि साल 2011 में जब राज्य में तृणमूल की सरकार बनी थी, तब हाली शहर से वामपंथी पार्टी बोर्ड था। 2013 में वामपंथी पार्षदों ने अचानक इस्तीफा दे दिया और तृणमूल में शामिल हो गए और Trinamool Congress का बोर्ड बन गया। Raju Sahani के पिता लक्ष्मण साहनी उस बोर्ड के डिप्टी चेयरमैन बने थे। कुछ वर्षों के भीतर लक्ष्मण साहनी की मृत्यु हो गई तो Raju Sahani ने अपने पिता की सीट निर्विरोध जीत हासिल कर ली थी। इसके बाद वे चेयरमैन बने। साल 2019 में सांसद अर्जुन सिंह के BJP में शामिल होने पर Raju Sahani ने पार्टी बदल ली।
विधानसभा चुनाव से पहले वो फिर से तृणमूल लौट आए और फिर चेयरमैन बनाए गए। उन पर चिटफंड में शामिल होने का आरोप सामने आया है। आपको बता दें कि सुबोध अधिकारी के घर CBI की छापेमारी को लेकर TMC सांसद सौगात राय ने कहा कि CBI अपना काम कर रही है, हम अपना काम करेंगे। CBI अभी भी कुछ साबित नहीं कर रही है और यहां वहां छापेमारी कर एक दूसरे को गिरफ्तार कर रही है। इसके बाद ही ये साबित होगा कि कौन दोषी है या नहीं। हम कह रहे हैं कि केंद्र सरकार BJP, CBI, ED का इस्तेमाल राजनीतिक उद्देश्यों के लिए विरोधियों को परेशान कर रही है। साथ ही Abhishek Banerjee से भी ED ने पूछताछ की। विरोधी दल के नेताओं को परेशान किया जा रहा है। इसी के साथ ही वहीं दूसरी बड़ी खबर ये भी आ रही है कि मवेशी तस्करी कांड की जांच कर रही CBI के हाथ चौंकाने वाले तथ्य लगे हैं। दरअसल CBI ने अपनी जांच में पाया कि मामले में गिरफ्तार Trinamool Congress के बाहुबली नेता अनुब्रत मंडल के करीबी विद्युत बरन गाइन ने महज दो सालों में 28 बीघा जमीन खरीदी है। वहीं अगर गौर करने वाली बात यह है कि विद्युत बोलगर नगर पालिका का एक सामान्य कर्मचारी है, उसके नाम से बोलपुर और उसके आसपास ये जमीनें खरीदी गई है। इतना ही नहीं, विद्युत दो कंपनियों में अनुब्रत मंडल की बेटी सुकन्या के साथ संयुक्त निदेशक के पद पर भी शामिल है। CBI ने कुछ दिन पहले उसके घर पर छापेमारी की थी। इसी के साथ ही आपको बता दें कि शिक्षक नियुक्ति घोटाले में प्रेसिडेंसी जेल में बंद बंगाल के पूर्व शिक्षा मंत्री पार्थ चटर्जी की तरह मवेशी तस्करी कांड में जेल की सलाखों के पीछे दिन काट रहे अनुब्रत मंडल के मामले में भी वर्चुअल सुनवाई के लिए आवेदन किया गया है। सुरक्षा का हवाला देते हुए यह आवेदन आसनसोल जेल के अधीक्षक कृपामय नंदी की ओर से किया गया है। आपको बता दें कि जहां सौगात रॉय ये कह रहे हैं कि BJP और जो केंद्र सरकार है अपने फायदे के लिए राजनीतिक उद्देश्यों को पूरा करने के लिए CBI ED ED का इस्तेमाल कर रही है, तो देखने को मिल रहा है कि CBI और ED इस वक्त जहां भी छापेमारी कर रही है तो सबूत भी सबके सामने दिखाई दे रहे हैं। अगर बात हम सिर्फ पश्चिम बंगाल की ही करते हैं तो पश्चिम बंगाल में जो TMC के नेता है अलग अलग केस में सामने उनकी भूमिका नजर आई है। चाहे बात हम एसएससी शिक्षक घोटाले की करें या फिर जिस तरीके से पशु तस्करी का जो मामला सामने आया जिसमें कि अनुब्रत मंडल को गिरफ्तार किया गया है, वो भी एक अहम वजह है। इसी के साथ ही अगर हाल ही का जो कल ही गिरफ्तारी हुई है चीट फंड मामले में, तो इसमें भी CBI के हाथों सबूत लगे हैं और आज CBI कमल अधिकारी और इसी के साथ ही TMC नेता सुबोध अधिकारी के घर पर रेड कर रही है। इसी के साथ ही छह अन्य ठिकानों पर भी CBI इस वक्त रेड कर रही है। इसी के साथ ही अगर हम बात करें शिक्षक भर्ती घोटाला में, तो वहां पर जब ED ने रेड की थी तो वहां पर भी जो सबूत सामने आए थे तो लोगों की आंखें फटी की फटी रह गई कि आखिर इतने रुपए कैसे अर्पिता मुखर्जी के फ्लैट से बरामद हुए। आपको बता दें कि अगर हम कैश की बात करें तो अर्पिता मुखर्जी के दोनों फ्लैट से तकरीबन उनसठ करोड़ से भी ज्यादा के कैश मिले थे। इसी के साथ ही सोने की ज्वेलरी भी बरामद हुई थी, जिसकी अनुमानित कीमत करीब चार से पांच करोड़ रुपए बताई जा रही थी। और इतना सब कुछ मिलने के बाद भी सौगत राय ये कह रहे हैं कि BJP अपने राजनीतिक उद्देश्यों को पूरा करने के लिए ED और CBI का उपयोग कर रही है। इसी के साथ ही अगर हम mamata banerjee की बात करें तो mamata banerjee जहां खुद को ये कहती थी कि TMC जो है वो ईमानदार पार्टी है, बेदाग पार्टी है और यह हमेशा देश के हित में काम करने वाली पार्टी है, तो जिस तरीके से उनके नेताओं की जो धांधली है, भ्रष्टाचार है, करप्शन है, एक के बाद एक सामने आ रहे हैं, तो ये साबित हो रहा है कि किस कदर mamata banerjee झूठ बोला करती थी, जनता को गुमराह करने का काम किया करती थी। जैसे ही mamata banerjee को इस बात की खबर लगी कि पार्थ चैटर्जी को हिरासत में ले लिया गया है उनके आवास से और उनके अर्पिता मुखर्जी जो कि उनकी बेहद करीबी है, उनके आवास से इतने सारे पैसे मिले हैं, तब mamata banerjee ने उन्हें मंत्रिमंडल से भी हटा दिया। इसी के साथ ही TMC पार्टी से भी बाहर का रास्ता पार्थ चैटर्जी को दिखा दिया गया। इसी के साथ ही अगर सिर्फ ये बात TMC की ही नहीं, पश्चिम बंगाल की ही नहीं है, इसी के साथ ही अगर हम विभिन्न हिस्सों में देखें तो लगातार जो करप्शन के मामले हैं वो सामने आ रहे हैं विभिन्न राजनीतिक दलों के हिसाब से। झारखंड में भी लगातार CBI और ED की रेड चल रही है, वहां पर भी देखने को मिला कि जो वहां के मुख्यमंत्री रहे हैं हेमंत सोरेन, वहां के कुछ करीबी के यहाँ भी CBI और ED की रेड पड़ी थी। इसी के साथ ही दिल्ली की बात करें तो दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं और उप मुख्यमंत्री वो भी लगातार CBI और ED के घेरे में है। देखने को मिला था कि कैसे मनीष सिसोदिया के घर पर CBI ने रेड करी थी नई शराब नीति को लेकर के। इसी के साथ ही अगर हम महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में भी संजय राउत इस वक्त ED की हिरासत में है और वहां पर भी जो कई सारे नेता हैं, चाहे बात हम एनसीपी के नेताओं की करें तो वो भी इस वक्त जेल में मौजूद हैं। तो कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है कि CBI और ED लगातार इस वक्त एक्टिव है और इसी के साथ ही तमाम सबूत उनके हाथ भी लग रहे हैं कि किस कदर नेताओं ने करप्शन को अंजाम दिया है, भ्रष्टाचार को अंजाम दिया है। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।